Hello students, welcome to geography classes. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और remote sensing के अपने पेपर को बहुत अच्छे से तैयार कर रहे होंगे। आ, अपनी पिछली वीडियो में हमने digital image के बारे में जो है जान लिया था कि digital image जो है क्या-क्या विशेषताएँ उसकी होती हैं, फोटोग्राफ से वो किस प्रकार भिन्न होती हैं। और आज के इस वीडियो में हम digital image processing के बारे में जानेंगे, क्योंकि जो digital image हमें सेंसर के द्वारा डिजिटल डेटा के रूप में अर्थ स्टेशंस पर भेजी जाती है, वो digital image में बहुत सारी जो है वो पूर्ण नहीं होती है, उसमें बहुत सारी जो है बहुत सारे उसमें सुधार करने पड़ते हैं, बहुत सारी प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। तो उन्हीं सारी प्रक्रियाओं को आज हम आज के इस ऑनलाइन क्लास में देखने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में हम मेनली जो है digital image processing के चार जो है मेजर स्टेप्स हैं, pre processing, image enhancement, image transformation and image classification. इनमें से जो तीन हैं, प्री प्रोसेसिंग, image enhancement और इमेज ट्रांसफॉर्मेशन, इनको हम आज के इस वीडियो में देखेंगे। और image classification इम्पॉर्टेंट भी बहुत है, इसलिए उसको जो है उसकी सारी विशेषताओं को अगली एक अलग से वीडियो में जो है हम देखेंगे। तो चलिए जो है हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये जान लें कि digital image processing होती क्या है। Digital image processing का मतलब ये है कि ये टेक्निक्स का एक ग्रुप है, कलेक्शन ऑफ टेक्निक्स है, जिसके द्वारा हम कंप्यूटर की सहायता से digital image पे मैनिपुलेशन करते हैं। ओके, टेक्निक्स का कलेक्शन है जिसके द्वारा हम मैनिपुलेशन करते हैं digital image की कंप्यूटर की सहायता से। कंप्यूटर की सहायता से ही जो है digital image processing हो सकती है। तो इसमें जो है क्या होता है कि digital image processing की ज़रूरत हमें क्यों क्यों पड़ती है? हमें इसलिए पड़ती है क्योंकि जो रॉ डेटा हमें रिसीव होता है सेंसर से, वो वास्तव में ऐसा नहीं होता है जो digital image आप अपनी जो है बुक्स में देखते हैं या मैं आपको अपनी वीडियोस में दिखाती हूँ या कोई भी digital image जो आपके हाथ में आती है, वो जो digital raw data raw digital data हमें सेंसर से मिलता है उसमें बहुत सारी जो है कमियां होती हैं, बहुत सारी उसमें डेफिशिएंसीज होती हैं। तो उनको ओवरकम करने के लिए हमें digital image processing की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, तो जो कमियां जो है प्रोसेसिंग के दौरान, जो पिक्चर एक्विजिशन के समय जो है जो कमियां रह जाती हैं उनको पूरा करने के लिए हम digital image processing का सहारा लेना पड़ता है। अब digital image processing के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी? Digital image processing के लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी कंप्यूटर सिस्टम की। उस कंप्यूटर सिस्टम में एक अप्रोप्रिएट सॉफ्टवेयर होना चाहिए जो कि हमारे डिजिटल डेटा को अच्छे से डिटेक्ट कर पाए, हम जो है उसको अच्छे से कमांड दे पाए। और इसके अलावा जो हमें ओरिजिनली रिकॉर्डेड डिजिटल डेटा चाहिए, यानी कि ओरिजिनल रूप में डिजिटल डेटा रिकॉर्डेड चाहिए। अब ये ओरिजिनल रिकॉर्डेड डिजिटल डेटा क्या है?
देखो डिजिटल डेटा ये भी हो सकता है कि कोई आप digital image वो भी हो सकती है जो आपने एक फ़ोटो की फ़ोटो खींच ली, फ़ोटो नीचे रखी और उसकी फ़ोटो खींच ली, वो भी डिजिटल डेटा है, लेकिन वो ओरिजिनली रिकॉर्डेड डिजिटल डेटा नहीं है। और जब आपने एक डिजिटल कैमरा से ओरिजिनली फ़ोटो खींची तो वो हमारा ओरिजिनल डिजिटल डेटा है। तो इसलिए जो है जब हम digital image processing की बात कर रहे हैं तो हम जो है ओरिजिनल रिकॉर्डेड डिजिटल डेटा ही हमें चाहिए होता है। और आज के समय में जो है digital image processing के द्वारा इमेजेस को बहुत अच्छे अच्छे रूप में जो है प्रस्तुत किया जाता है। और क्योंकि सेंसर्स की क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है तो इस digital image processing की सहायता से हम बहुत ही अच्छी जानकारी जो है इमेज के माध्यम से निकाल सकते हैं। तो जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया कि digital image processing जो है कलेक्शन ऑफ टेक्निक्स है, तो इसमें बहुत सारे स्टेप्स जो है इंक्लूड होते हैं। अब ये स्टेप्स क्या-क्या हैं? सबसे पहले जो है प्री प्रोसेसिंग है। प्री प्रोसेसिंग का मतलब ये है कि जैसे ही रॉ डेटा हमें मिलता है उस पर उसकी जो है हम प्री प्रोसेसिंग करते हैं। अभी एक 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 के बारे में विस्तार से जानेंगे हम आगे की स्लाइड्स में। इमेज enhancement यानी कि हम उसकी जो है क्वालिटी को इम्प्रूव करते हैं। इमेज transformation का मतलब ये है कि हम उस इमेज की क्वालिटी को और ज़्यादा इन्हांस करते हैं नंबर ऑफ इमेजेस पर, और उसके बाद जो है हम उस इमेज की क्लासिफिकेशन करते हैं। ये जो क्लासिफिकेशन का जो प्रक्रिया है, image classification जो है वो digital image processing की सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया है और सबसे ज़्यादा जो एनर्जी और खर्चा आता है वो इस image classification पर ही आता है। तो अब हम इनके बारे में जो है विस्तार से जानते हैं। तो सबसे पहले हम देखें कि प्री प्री प्रोसेसिंग प्री प्रोसेसिंग का मतलब क्या है? प्री प्रोसेसिंग का मतलब ये है कि इसके अंतर्गत हम इमेज को रेक्टिफाई करते हैं और उसको जो है रिस्टोर करते हैं। यानी कि जो इमेज हमें प्राप्त होती है जो विभिन्न कमियों के साथ है उसको जो है हम यहाँ पर रेक्टिफाई करते हैं। तो ये जो इमेज हमें प्राप्त होती है, आ, ई, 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 ये जो है प्री प्रोसेसिंग की ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है? क्योंकि हमें जो है करेक्ट इमेज प्राप्त करनी होती है। दोबारा से बोलती हूँ मैं कि इमेज एक्विजिशन जो प्रोसेस है, ठीक है, यानी कि इमेज को प्राप्त करने की जो प्रक्रिया है, यानी कि remote sensing की जो प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया के दौरान जो है जो हमारी इमेज है उस पर कई डिस्टॉर्शंस और डिग्रेडेशन जो है आते हैं, यानी कि उसमें जो है कई तरह की कमियां होती हैं। उन कमियों को जो है सुधारने के लिए हमें जो है प्री प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। अब इस प्री प्रोसेसिंग को हम तीन रूपों में बांट सकते हैं। इसका जो है एक मोटा सा आपको बताने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि आपके कोर्स में जो है ये बहुत ज़्यादा विस्तार से नहीं है, तो एक जनरल ओवरलुक जो है हम इसका लेंगे, केवल इनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि ये जो है क्या-क्या होती है, क्योंकि इनके बारे में अगर विस्तार से जानना है तो फिर तो अलग से ही एक वीडियो बनाना पड़ेगा। अभी तो जो है हम इसको जो है मोटे तौर पर जानते हैं कि प्री प्रोसेसिंग की जो टेक्निक्स है वो कौन-कौन सी हैं। सबसे पहले आती है जियोमेट्रिक करेक्शंस। जियोमेट्रिक करेक्शंस का मतलब क्या है?
ज्योमेट्रिक करेक्शंस का मतलब ये है कि इमेज की जो शेप है उस शेप में जो है कुछ डिस्टॉर्शंस आ जाते हैं, उन डिस्टॉर्शंस को जो है हम ज्योमेट्रिक करेक्शन के माध्यम से सही करते हैं। अब ये ज्योमेट्रिक एरर्स जो है आते कैसे हैं? ज्योमेट्रिक एरर्स आते हैं क्योंकि जो हमारा सैटेलाइट है उसका ऑल्टीट्यूड वेरी करता है, क्योंकि हमारी जो अर्थ है वो रोटेट करती रहती है लगातार, जिसके कारण वेस्ट टू ईस्ट रोटेट करती है, तो हमारी जो इमेज है वो भी जो है इस रूप में जो है थोड़ी सी साइड खिसक जाती है। ठीक है, इसको जो है हम अर्थ रोटेशन स्क्यू बोलते हैं। इसी प्रकार अर्थ की जो कर्वेचर है, हमारी अर्थ का जो एक ढलान है, जो कर्वेचर है, उसके कारण भी ज्योमेट्रिक करेक्शंस आती हैं। रिलीफ डिस्प्लेसमेंट जो है हम पहले पढ़ चुके हैं कि रिलीफ भी जो है डिस्प्लेसमेंट इसमें होता है इमेजेस पर। और I F O V distortions, यानी कि जो हम एक बारी में जो एरिया देखते हैं, जो एक पिक्सल का जो एरिया होता है, उसमें भी जो है डिस्टॉर्शन होती है। तो इस तरह से जो है ये सारी ज्योमेट्रिक करेक्शंस के जो है सोर्सेज होते हैं। तो इन ज्योमेट्रिक एरर्स को जो है आ, सही करने के लिए हमें ज्योमेट्रिक करेक्शंस करने पड़ते हैं। तो ये जो है इस तरह की जो है इमेजेस में डिस्टॉर्शंस आ जाती हैं। जैसे मान लीजिए ये जो डैश लाइन है, इन डैश लाइन के जैसी इमेज हमारे पास आनी चाहिए, लेकिन एक्चुअल इमेज क्या आ जाती है जो कि आप इसमें जो कंटिन्यूअस लाइन है, जो सॉलिड लाइन है, उसके माध्यम से देख रहे हो। तो ये सारी हमें जो है प्री प्रोसेसिंग के माध्यम से सही करनी पड़ती हैं। इसी प्रकार कुछ जो है रेडियोमेट्रिक करेक्शंस भी आ जाते हैं, कुछ रेडियोमेट्रिक करेक्शंस भी होते हैं। रेडियोमेट्रिक करेक्शंस का मतलब क्या है? रेडियोमेट्रिक करेक्शंस का मतलब ये है कि ये जो ब्राइटनेस वैल्यू है इसमें, ब्राइटनेस वैल्यू नहीं, सॉरी, जो रेडियोमेट्रिक रेजोल्यूशन इमेज पर रिकॉर्ड होता है, यानी कि जो ब्राइटनेस जो है इमेज पर रिकॉर्ड होती है, वो ब्राइटनेस को इम्प्रूव करने के लिए हमें रेडियोमेट्रिक करेक्शंस करनी पड़ती हैं। और अब अब इन रेडियोमेट्रिक एरर्स का सोर्स क्या है? सोर्स ये है कि सेंसर में भी कुछ इरेगुलरिटीज़ हो सकती हैं, जैसे कि सेंसर जो है, जो मिरर स्वीप की हमने बात की थी, है ना, आपको याद होगा कि वो जो स्कैनर्स की जब हम बात कर रहे थे तो जो विस्क ब्रूम स्कैनर था उसमें मिरर काम करता था, तो उस टाइम पे भी मैंने बताया था कि वो मिरर जब स्वीप करता है तो कई बार ऐसा होता है कि वो कुछ हिस्सा जो किसी टाइम पर वो मिरर एकदम से जो है बंद हो जाता है या उसका जो प्रोसेस है वो एकदम से हैंग कर जाता है, तो उसके कारण कुछ रेडियोमेट्रिक एरर्स आ जाती है। इसी प्रकार जो है और भी बहुत सारी जो है सेंसर की नॉइस होती है, एटमॉस्फेयर की भी नॉइस होती है, तो वो सारे जो है क्या करते हैं, वो रेडियोमेट्रिक एरर्स को जनरेट करते हैं। तो उन रेडियोमेट्रिक एरर्स को ओवरकम करने के लिए हमें जो है रेडियोमेट्रिक करेक्शन इमेज पर करना पड़ता है। अब ये साइड में आप देख रहे हैं कि ये जैसे इमेज जो है हमें मिली है, इस इमेज पर ये एक मिसिंग लाइन है। ये आप जो है देख रहे हैं कि ये जो है एक मिसिंग लाइन है, पूरी इमेज सही आई है लेकिन इस पर एक मिसिंग लाइन है। तो ये मिसिंग लाइन क्या हमें रेडियोमेट्रिक करेक्शंस के प्री प्रोसेसिंग करके जो है इसको ठीक करना होता है। इसी प्रकार जो है इमेज पर कुछ स्ट्रिप्स भी आ सकती हैं। इस तरह की भी जो है इमेज हो सकती है कि उस पर विभिन्न प्रकार की जो स्ट्रिप्स हैं वो आ जाएं, तो उसको भी हमें प्री प्रोसेसिंग के माध्यम से ठीक करना होता है। इसके अलावा कुछ एटमॉस्फेरिक करेक्शंस भी हो सकते हैं। एटमॉस्फेरिक एरर्स, एटमॉस्फेरिक एरर्स क्या हैं? एरर्स का मतलब ये है कि सेंसर के पास कुछ अनवांटेड एनर्जी पहुंचती है, है ना, जो स्कैटर्ड एनर्जी है, जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसकी स्कैटर्ड एनर्जी भी पहुंच रही है और हमारा जो एटमॉस्फेयर है उसकी स्कैटर्ड एनर्जी भी पहुंच रही है, तो वो दोनों के दोनों जो है एटमो एटमॉस्फेरिक एरर को जो है पैदा करते हैं, हमारी इमेज पर जो है वो अनवांटेड एनर्जी के रूप में रिकॉर्ड होते हैं। तो वो एटमॉस्फेरिक करेक्शन करके भी जो है हमें इमेज को सुधारना होता है, उसकी ब्राइटनेस वैल्यू को इम्प्रूव करना होता है। ओके, तो ये तो हमारे हो गए प्री प्रोसेसिंग के टेक्निक। अब जो जो हमारी दूसरी टेक्निक है image enhancement. एक बार जब आपने प्री प्रोसेसिंग कर ली, यानी कि उस यानी कि उस पर कोई स्ट्रिप है या कोई मिसिंग लाइन है या फिर जो है कुछ हमारी जो इमेज की क्वाल जो इमेज की जो ब्राइटनेस थी उसको बढ़ा लिया, ये सारे काम जो है जब हो गए तो हमें क्या करता है, इमेज का enhancement करना होता है। image enhancement का सीधा सा मतलब ये है कि हमें जो है इसकी जो अपीयरेंस है, इमेज की जो अपीयरेंस है उसको हम इम्प्रूव करते हैं, यानी कि ये जो है और ज़्यादा जो है इमेज को जो है देखने मतलब और ज़्यादा जो है जानकारी इससे हम इसके माध्यम से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो ये जो है हमारी विजुअल एनहा जो हमारी विजुअल जो डिस्टिंक्शंस है उनको एनहांस करता है। ठीक है, और हमारी इमेज की जो क्वालिटी और अपीयरेंस है उसको भी जो है ये इम्प्रूव करता है। इसके अलावा जो है ये ओरिजिनल डीएन वैल्यू को जो है चेंज करता है। जब हम image enhancement करते हैं तो इसका मतलब ये है कि जो ओरिजिनल डिजिटल नंबर वैल्यू है, है ना, जो पिक्सल्स की जो डीएन वैल्यू होती है उस डीएन वैल्यू को हम चेंज कर देते हैं। तो image enhancement टेक्निक्स क्या क्या हो सकती हैं? image enhancement टेक्निक में हो सकता है कि हम जो है इमेज को रिड्यूस कर दे, यानी कि जूम आउट कर दे। जो बड़ी इमेज है उसको हम एक छोटी इमेज में कन्वर्ट कर सकते हैं image enhancement के द्वारा। इसी प्रकार अगर इमेज छोटी है तो हम उसको जो है एक बड़ी इमेज के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये सारी की सारी जो है कंप्यूटराइज्ड प्रोसेस है, मैथमेटिकल ऑपरेशंस भी जो है इस पर लगते हैं। तो इस तरह जो है image enhancement में आप इमेज आप इमेज को बड़ा भी कर सकते हो, छोटा भी कर सकते हो। इसके अलावा एक जो है कंट्रास्ट enhancement की भी प्रक्रिया है। ठीक है, इसमें जो है एक कंट्रास्ट enhancement की भी प्रक्रिया है। ये जो कंट्रास्ट enhancement का मतलब क्या है कि हम इमेज का कंट्रास्ट जो है बढ़ा देते हैं। अब यहाँ आप देख रहे हैं कि यहाँ जो है जो डिजिटल वैल्यूज़ हैं वो केवल इतने से एरिया में है, इसको हमने एनहांस करके जो है इतने एरिया पर फैला दिया, तो उसके कारण इमेज पर क्या असर आएगा। इस इमेज पर आप देख रहे हो कि ये एक एकदम जो है सिंपल सी पिक्चर नज़र आ रही है। जबकि जब हमने इमेज को एनहांस कर दिया तो उस इमेज पर जो है छोटे छोटे आप देख रहे हो वेरिएशंस हमें दिखाई दे रहे हैं। तो यही जो है इमेज enhancement के द्वारा हम करते हैं। इसके अलावा इमेज enhancement में हम फिल्टरिंग भी करते हैं, डिफरेंट जो फिल्टर्स हैं उनका यूज़ करते हैं ताकि जो अनवांटेड एनर्जी, जो अनवांटेड सिग्नल्स है या अनवांटेड जो रिकॉर्डिंग है उसको हम डिलीट कर सकें उसमें से। तो हम फिल्टर्स भी लगा सकते हैं इम्प्रूव करने के लिए। ओके, ये इमेज enhancement हो गया। अब जो है इमेज transformation की अगर हम बात करें तो इमेज transformation क्या है? इमेज ट्रांसफॉर्म जो अभी हमने इमेज enhancement पढ़ा वो हमने क्या, वो जो प्रक्रिया है वो क्या होता है कि वो केवल एक इमेज पर अप्लाई होती है। ठीक है, इमेज enhancement. Image enhancement की ही प्रक्रिया हम एक से ज़्यादा नंबर पर भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जब हमारे पास मल्टीपल स्पेक्ट्रल इमेजेस होती हैं या एक ही इमेज है लेकिन वो डिफरेंट टाइम पीरियड्स की है या डिफरेंट टेम्पोरल रेजोल्यूशन पर है, तो इस तरह डिफरेंट जो है इमेजेस होती हैं हमारे पास, मल्टीपल मल्टीपल इमेजेस होती हैं, तो उन मल्टीपल इमेजेस को जो है हम जब उसमें करेक्शन हम करते हैं तो उसको हम इमेज transformation कहते हैं। दूसरे रूप में अगर मैं आपको बताऊं तो जो हमारी इमेज enhancement है वो टू डी पर कार्य करती है। ठीक है, जो हमारी इमेज enhancement है वो टू डी पर कार्य करती है, जबकि हमारी इमेज transformation जो है वो थ्री डी पर कार्य करती है। ये मैं अभी पीछे वाले स्लाइड्स में आपको बता चुकी हूँ कि टू डी और थ्री डी किस तरह से काम करते हैं। तो ठीक है, इमेज transformation का मतलब कि हम इमेज की क्वालिटी इंप्रूव करते हैं नंबर ऑफ बैंड्स पर। ओके, तो अब हम इमेज transformation को देखें कि इसमें जो है हम processing of data from multiple spectral bands, ठीक है, मल्टीपल स्पेक्ट्रल बैंड्स की जो इमेजेस होती हैं उस पर जो है हम इसको अप्लाई करते हैं। इसके अलावा इमेज transformation से जो है एक नई इमेज जनरेट हो जाती है। ठीक है, हम दो तीन इमेज को अप्लाई करके जो है उस पर जो है नई इमेज को जनरेट कर सकते हैं और वो नई इमेज जो है वो हाईलाइट करेगी पर्टिकुलर फीचर्स को जो कि हमें चाहिए होती हैं और जो कि ओरिजिनल इमेज में हमें नहीं मिलती हैं। तो इस तरह दो तीन बैंड्स की इमेज को कंबाइंड करके हम जो है एक नई इमेज बना सकते हैं और उस नई इमेज से और ज़्यादा इंफॉर्मेशन हम ले सकते हैं। ये जो नीचे वाली इमेज है इससे आपको ये और क्लियर होगा। अभी देखिए, ये बताती हूँ मैं आपको। ये देखिए, इसमें ये जो इमेज है ये क्या है, एक कलर बैंड की इमेज है। ठीक है, ये जो है एक बैंड में ली हुई इमेज है। अब इस इमेज में आप देख रहे हो स्पेशियल रेजोल्यूशन ज़्यादा अच्छा नहीं है, ये क्लियर नहीं है, लेकिन इसमें कलर्स हैं।
इस दूसरी इमेज में आप देखेंगे कि ये क्लियर है पिक्चर, लेकिन इसमें कलर्स नहीं है। अगर हम इन दोनों को इम्पोज कर दें एक दूसरे पर, इनकी इंफॉर्मेशन को, तो हमें एक ऐसी इमेज मिल जाएगी जिसमें कलर भी हैं और क्लैरिटी है। यही काम जो है हम इमेज transformation में करते हैं। ओके, I hope इससे ये समझ आया होगा। अब जो है हम image classification देख लें। image classification का मतलब ये है कि हमारी digital image पर जितने पिक्सल्स हैं, है ना, जितने पिक्सल्स हैं उनको हम क्या करेंगे कि हम जो है क्लासेस में डालेंगे, इंडिविजुअल क्लासेस में जो है हम डालेंगे उनकी डी एन वैल्यू के बेस्ड पर, जो डिजिटल नंबर्स उसमें इंक्लूड हैं उसके आधार पर जो हम डिफरेंट क्लासेस में डालेंगे। और ये जो है क्लासिफिकेशन जो है वो मोस्ट पॉपुलर प्रोसेस है। अभी मैंने पहले भी बताया था कि image classification की जो प्रक्रिया है वो जो हमारी remote sensing है उसमें सबसे ज़्यादा जो है पॉपुलर टेक्निक है जिसके द्वारा हम इंफॉर्मेशन जो है निकाल सकते हैं। यानी कि ये सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया है digital image processing की। इतनी महत्वपूर्ण है कि आज के इस वीडियो में पूरी जो है ये कवर नहीं हो पाएगी और अगली जो हमारी वीडियो आएगी वो image classification पर ही आएगी। अभी मैं इसको एक सिंपल सा जो है आपको इमेज के माध्यम से जो है दिखा देती हूँ कि एक्चुअली हम image classification में करते क्या हैं। ये देखिए, ये जो है आपकी ओरिजिनल जो है इमेज है। ओके, ये जो है आपकी ओरिजिनल इमेज है जो कि हमने सैटेलाइट से एक्वायर की हुई है। अब इसके आधार पर हम क्या करेंगे कि इसके जो डिफरेंट पिक्सल्स हैं उन पिक्सल्स को जो है हम कैटेगराइज करेंगे, उनके ग्रुप बनाएंगे कि कौन सी पिक्सल जो है वो फॉरेस्ट कवर की है, कौन सी जो है पाइन की है, कौन सी वाटर की है, कौन सी एग्रीकल्चर की है, बेयर लैंड, ग्रास, अर्बन, इन सब पिक्सल्स को, इन सब ग्रुप्स में जो है हम पिक्सल्स को ग्रुप करेंगे और फिर उसके बाद जो है हमें इस तरह की इमेज प्राप्त होगी। ये इसको हम कह सकते हैं थीमेटिक मैप। थीमेटिक मैप जो है आप जानते होंगे कि जो किसी एक पर्टिकुलर थीम पर बेस्ड होती है, तो इस तरह जो है image classification के द्वारा हम थीमेटिक, तो इस तरह image classification का जो मेन पर्पज़ है वो थीमेटिक मैप्स तैयार करना है, क्योंकि थीमेटिक मैप्स जो है हमें थीम वाइज इंफॉर्मेशन देते हैं जिसके द्वारा हम जो है डिजिटल इमेजेस का और अच्छे से जो है उपयोग कर सकते हैं। अब जो है मैं आपको इस एक फ्लो डायग्राम के माध्यम से जो है बता दूं कि digital image जो है वो किस प्रकार से कार्य करती है। दूसरे शब्दों में मैं कहूँ कि कोई इमेज जब हम लेते हैं, है ना, तो उसके बाद जो है ये आज की जो प्रोसेस हमने पढ़ी है ये किस तरह से जो है काम करती हैं। image processing जब ली जाती है तो वो दो रूप में हो सकती है, या तो फिल्म कैमरा के माध्यम से ली जा सकती है या स्कैनर और डिजिटल कैमरा के माध्यम से ली जा सकती है। जब फिल्म के माध्यम से ली जाएगी तो वो हमें एक फोटोग्राफ के रूप में प्राप्त होगी और फिर हमें उसको जो है डिजिटल डेटा के रूप में कन्वर्ट करना पड़ेगा। वहीं दूसरी तरफ अगर आपने जो है स्कैनर के माध्यम से ली है तो वो ऑलरेडी जो है digital image के रूप में रिकॉर्ड होकर आएगी। तो इस तरह सबसे पहले तो image processing के लिए हमें डिजिटल डेटा चाहिए। डिजिटल डेटा होने के बाद वो जो डेटा हमारे पास है वो रॉ डिजिटल डेटा होगा, ठीक है, उसमें बहुत सारी जो है कमियां होंगी। तो इस रॉ बहुत सारी जो है उसमें कमियां होंगी, किस तरह से उसमें जो है जो हमारी ज्योमेट्रिक, इन्वायरमेंटल, रेडियोमेट्रिक, इस तरह की जो है डिस्टॉर्शंस होंगे, उन डिस्टॉर्शंस को हम दूर करेंगे प्री प्रोसेसिंग के माध्यम से। प्री प्रोसेसिंग होने के बाद हमें करेक्टेड digital image मिल जाएगी, यानी कि वो digital image मिलेगी जो करेक्ट होगी, जिसमें कोई रेडियोमेट्रिक जो है जो गलतियां हैं वो नहीं होंगी। जब हमें करेक्टेड digital image मिल जाएगी तो उसके साथ हम enhancement करेंगे, ओके, डिजिटल उसकी अपीयरेंस को हम बढ़ाएंगे, तो हम जो है enhancement करेंगे। इसी के साथ हम ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे, बहुत सारी digital image को आपस में कंबाइंड करके जो है ट्रांसफॉर्मेशन होगा। और उसके बाद फिर हम जो है digital image का क्लासिफिकेशन करेंगे, यानी कि जो है उसको विभिन्न क्लासेस में जो है डिवाइड करेंगे। तो इस तरह जो है एक आउटपुट इमेज हमारे पास मिल जाएगी। वो आउटपुट इमेज जो जो है एनहांस है, ट्रांसफॉर्म्ड है और क्लासिफाइड है। तो एक इमेज आउटपुट जो है हमें मिलेगा। वो इमेज आउटपुट जो है एनालॉग यानी कि हार्ड कॉपी भी हो सकती है और डिजिटल डेटा के रूप में भी हो सकती है। तो ये जो है digital image processing का पूरा जो है कार्य है। और बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। Thanks a lot. जय हिंद।